देखिए अब जो हम topic पढ़ रहे हैं वो है base system बहुत interesting और बहुत important topic है ये भी gate में भी काफी questions इसे पूछ लिया जाते हैं तो let's say for example हमारे पास यहां पर base 2 है then इसके अंदर valid digits जो हम use कर सकते हैं वो है हमारी 0 और 1 ठीक है और जो maximum digit होगी base 2 की वो होगी 1 ठीक है let's say हमारे पास base 4 है then इसके अंदर जो digits हम use कर सकते हैं वो है 0 1 2,3 और इसकी maximum digit होगी हमारी 3 let's say for example अगर base 8 है then इसके अंदर valid digits होगी वो होगी 0 1 2 3 4 5 6 and 7 ठीक है तो 7 तक होगी और इसकी maximum digit जो हम use कर सकते हैं वो है 7 that means अगर मैं general formula लिख हूँ तो let's say अगर base n है then उसकी जो digits हम use कर सकते हैं वो होगी 0 से शुरुआत होगी और कहा तक होगी n-1 तक और उसकी maximum digit क्या होगी n-1 तो इस तरह से हमारा base system चलता है तो let's say हमें कोई number दिया हुआ x y z ठीक है और उसका base दिया हुआ है let's say अगर वो किसी base b में हमें दिया हुआ है ठीक है तो अगर हमें इसका decimal equivalent निकाला है then इसको हम कुछ इस तरह से लिख सकते हैं b की power 0 into z plus b की power 1 into y plus b की power 2 into x ये x वाला ये वाला ये y आपका यहाँ पे और z ये वाला आपका यहाँ से आया and so on अगर left hand side में अगर digits और होती तो b की power बढ़ती जाती तो ये इस तरह का general formula है जो हम use करेंगे जब हमें decimal equivalent निकालना होगा let's say for example यहाँ पे question करते हैं हमें यहाँ पे दिया हुआ है कि 32 plus 24 is equal to 100 यह हमें दिया हुआ है और हम से कहा गया है कि आप base को identify करिए यह किस base में दिया हुआ है मैं base को identify करना है तो अगर मैं यह वाले formula को यहाँ पे apply करता हूँ तो यहाँ पे मुझे क्या मिलेगा यह b की power 0 यह मिलेगा b की power 1 this is b की power 0 this is b की power 1 यह b की power 0 b की power 1 and यह जो 1 है यह रहेगा b की power 2 तो इनको अगर मैं लिखना चालू करूँगा इस form में तो मुझे मिलेगा यहाँ पे मिलेगा 3b because b की power 1 है b की power 0 that means यहाँ पे 1 आएगा plus 2 then plus इसको अगर मैं लिखूँगा तो मुझे मिलेगा 2b plus 4 is equal to यह दोनों 0 रहेंगे तो anything multiplied by 0 you will always get 0 तो यहाँ पे simple यहाँ पे रह जाएगा b square b square into 1 you will get b square तो अगर आप इस equation को solve करोगे तो b की value जो निकलेगी वो यहाँ से निकलती है क्या 6 6 will be the base to this question ठीक है तो इस तरह से देखा आपने कि हम base को identify कर सकते हैं अब मैं आपको एक shortcut trick पताता हूँ let's say for example 873 plus 117 हमें दिया हुआ है decimal number system में decimal number system में that means कि हम आपे कैसकते हैं हमारा base 10 है base 10 है तो maximum digit हम आपे use कर सकते हैं वो है 9 ठीक है तो 3 plus 7 जब हम करते हैं तो हमें क्या मिलता है 10 10 मिलता है that means यहाँ पे हमें 0 मिलता है और carry generate होता है वो आपका left hand side में forward हो जाता है हो ही उसका base 3 plus 7 is equal to 10 10 is the base right यही ट्रेक अब हम उसी question में लगाते हैं देखे आए यही question को हम उसी trick से करते हैं हमें यहाँ पे दिया हुआ 32 plus 24 is equal to 100 that means हम यहाँ पे कह सकते है 2 plus 4 is equal to यहाँ पे दिया हुआ नीचे 0 that means और decimal number system में जाते है 2 plus 4 is equal to how much 6 और यहाँ पे हमें मिल रहा है 0 that means हम यहाँ पे कह सकते है जो उसकी maximum digit थी वो आपकी 5 रही होगी और base आपका 6 रहा होगा 3 plus 2 is equal to 5 और 5 plus 1 is equal to 6 that means again यहाँ पे 0 आया carry आपका फिर से generate हुआ यहाँ पे and यह carry आपका यहाँ पे forward हो गया तो इस तरह से questions को हम solve कर सकते हैं आईए कुछ problems करते है